अब देखते हैं अपना question number 5 क्या कह रहा है वो आपसे वो आपसे बोल रहा है जी in a circle of radius 21 cm बड़ा का देते हैं जी पर्जम दिक्कत में होनी चाहिए an arc subtends an angle of 60 degree at the center find the length of the arc area of the sector formed by the arc area of the segment formed by the corresponding arc तो भई सब कुछ पूछ लिया है इन्होंने इसमें सब कुछ पूछ लिया है arc भी पूछ लिया sector भी पूछ लिया और segment भी पूछ लिया शुरू आप करते हैं जी arcs radius deviation 21 cm और angle दिया हुआ है कितना 60 degree का वो आप से पूछ रहा है length of arc length of arc मतलब यहां से लेकर यहां ठीक है जी पहले जो चीज़े given है पहले वो लिख लेते है दिया हुआ है जी radius तो लिखेंगे let radius b radius कितनी है जी 21 cm और angle गिवन है कितना गिवन है 60 degree ठीक है हमसे पूछा क्या है हमसे पहले पार्ट में पूछा है जी the length of arc the length of arc length of arc क्या होती है theta over 360 2 pi r कोई दिक्कत भाई theta की value कितनी है 60 degree over 360 pi की value 22 22 over 7 और चाट 2 भी तो लिखना है sorry 2 pi r यह सारे introduction में बता दिया था मैंने यह है जी 2 pi की value 22 over 7 और r की value कितनी है 21 ठीक है अब ज़रा ध्यान दीजेगा 0 से 0 cancel out and 6 6 are 36 ठीक है 7 3s are 21 और 3 2s are 6 और 2 से 2 be cancelled out इसका मतलब यह है कि length of arc कितनी आ गई है the length of arc is equal to 22 centimeter बताई कोई दिक्कत यह रहा जी 20 यह पहला answer आ गया अब बात करते हैं जी अपने second answer second पर हमसे क्या पूछ रहे वो पूछ रहे area of the sector formed by the arc area of sector क्या है second part पर पूछ रहे area of sector area of sector का formula बहुत डिटेल में समझाया था जी theta over 360 pi r का square theta की value कितनी है ज़रा देखो यहाँ पह लिख लेते हैं जी theta की value है 60 over 360 pi की value है जी 22 over 7 और r की value कितनी है 21 क्योंकि square है तो इसलिए दो बार लिखेंगे हाँ जी सब कुछ clear है 7 3 जा होता है जी 21 0 0 cancel out 6 6 जा 36 3 से इसको cancel out करोगे 2 आ जाएगा और इसको करोगे तो 11 आ जाएगा अब इसको solve करने तो answer कितना आ रहा है इसको solve करने के बाद area of sector solve कर लेना answer आएगा 2 3 1 cm का square ये दो answer आ गए है मारे ठीक है जी एक तो आ गया जी length of arc और दूसरा क्या आ गया है area of sector दोनों चीज एच्छे से clear है अब आ जाएए third part पर third part पर वो आपसे पूछ रहे है area of corresponding segment angle कितने degree का था पीछे 60 degree आपकी जानकारी के लिए बता दूँ अगर मैं यहाँ पर एक chord draw करूँगा तब यहाँ पर एक segment form होगी तब यहाँ पर एक segment form होगी और इस segment का वो आपसे area पोछ रहे है अगर आप ध्यान दें तो angle sum property देको यह वाली भी radius है और यह वाली भी radius है तो यह दोनों तो equal है अगर two sides equal हो तो वो isosilis triangle बन जाता है और angle sum property से सारे angles का sum 180 होना चाहिए ऐसा सिर्फ तब हो सकता है जब यह दोनों भी 60-60 हो इसका मतलब यह equilateral triangle है समझ गए equilateral triangle वाला हम formula लगाएंगे और answer पाएंगे third part ज़रा देखिए third part पर आपसे क्या कह रहे है area of the segment area of the segment का formula क्या होगा theta over 360 pi r square क्योंकि equilateral triangle है तो root 3 by 4 side का square ठीक है area of sector भी हमने पीछे निकाला है 132 बार बार निकालने की ज़रूद में है यह भी हमने पीछे निकाला है यह निकाला 132 तो यह तो हो गया हमारा यह कितना है root 3 by 4 side का square मतब 21 का square ठीक है आप चाहो तो यहाँ पर 21 common ले लो क्योंकि यहाँ पर भी 21 है और यहाँ पर भी ठीक है चाहो तो क्योंकि यह क्या था यह जो आया था 11 into 21 करके आया था पीछे चेक कर ले था तो देखो यहाँ पर भी 21 है और यहाँ पर भी 21 है तो 21 common ले सकते है तो यहाँ पर क्या बचेगा 11 और यहाँ पर बचेगा देखो एक 21 बहार निकल गया एक अभी भी है 21 over root 3 over 4 चाहों तो ऐसे छोड़ दो या LCM लेकर common निकाल लो कैसे बचेखो यहाँ पर denominator में 4 है यहाँ पर भी denominator में 4 कर दो तो कैसे आएगा 21 देखो उपर नीचे मुझे किसे multiply करना पड़ेगा 4 से करना पड़ेगा या नहीं करना पड़ेगा जब आप उपर नीचे 4 से multiply कर दोगे तो LCM आ जाएगा LCM is 4 देखो यहाँ पर भी 1 over 4 है यहाँ पर भी तो 1 over 4 आप क्या ले सकते हो common 21 over 4 यहाँ पर आ जाएगा 44 यहाँ पर बचेगा 21 root 3 centimeter का square अब मुझे पता नहीं पीछे कैसे दिया हुआ है हो सकता है ऐसे दिया हुआ हो हो सकता है ऐसे दिया हुआ दोनों ही आंसर बिल्कुल सही है क्योंकि एक example ऐसा था आपके उसमें इसी तरीके से उन common लेके solve किया हुआ था तो हो सकता है पीछे ऐसे आंसर दिया हो इसलिए मैंने दोनों तरीके से कर दिया वैसे आपका येवाला आंसर यहीं पर खतम को जाएगा समझ गए? I hope कि अच्छे से समझ में आ गया होगा नोट कीजिए